नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय CUET UG का जो Registration है उसकी रफ्तार बहुत धीमे पड़ चुकी है। आप सभी अगर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में आने का सपना देख रहे हैं, तो फिर सबसे ज़्यादा आपको जानना जरूरी है कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में अभी कितने Registration CUET UG में हुए हैं, यानी कि Registration कितने हुए हैं, ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। इसके साथ साथ इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे कि सीयूईटी जो नॉन सीयूईटी बच्चे हैं जिनका डायरेक्ट एडमिशन हो रहा है ट्वेल्थ पास की मेरिट पे, उनका भी एडमिशन प्रोसेस बहुत सारी कॉलेजेज में स्टार्ट हो चुका है। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं CUET UG में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में कुल कितने Registration हो रहे हैं। सबसे पहले अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे टेलीग्राम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी एक्सप्रेस को भी आप ज्वाइन करिए और इंस्टाग्राम को भी ज्वाइन करिए। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी ने 6 जुलाई से लेकर के 20 जुलाई तक CUET UG की Registration की डेट जारी की कि जो बच्चे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में CUET UG के थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं, जिन्होंने CUET UG की परीक्षा दी है, अगर वो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का ऑप्शन अपने फॉर्म में सेलेक्ट किए हैं तब भी, और अगर वो परीक्षा दिए हैं और फॉर्म नहीं सेलेक्ट किए हैं तब भी वो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का Registration करेंगे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की साइट पे जाकर के। Registration की Speed शुरुआत के दिनों में बहुत तेज रही और लगभग 15,000 Registration बहुत जल्दी हो गया। पहले दिन 1,000 Registration हुए थे। इसके बाद अभी एक रुझान जो आ रहा है, जो Registration का पूरा डाटा है, अभी तक जो मौका स्थिति है 6 जुलाई से लेकर के 15 जुलाई तक जो है, जो Registration का डाटा है, लगभग 22,000 Registration अभी तक कंप्लीट हो चुके हैं। ये 22,000 Registration BA course, BSc, BCom, BA LLB, BA, BPA, BFA, साथ ही साथ जो भी प्रोफेशनल कोर्सेज है उनके लिए Registration ये हो रहे हैं। ये सारे बच्चे मिलाकर के 22,000 की संख्या अभी पहुंची है। आपको ये एकदम अंदाजा होना चाहिए कि अभी CUET UG का रिजल्ट नहीं आ रहा है। रिजल्ट के बाद Registration के लिए बच्चे थोड़ा सा भटकते हैं, वो थोड़ा सा एक्टिव होते हैं। अभी बहुत बच्चों को पता नहीं हुआ कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का Registration अभी चल रहा है, और बहुत लोगों को पता भी होगा तो अभी रिजल्ट का वेट कर रहे हैं कि CUET UG का रिजल्ट आ जाएगा। ये स्थिति है। पिछले साल इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में 50,000 Registration हुए थे, 50,000 Registration अभी पिछले साल हुए थे, और इस बार ये संख्या बढ़ने की उम्मीद है क्योंकि पिछले साल इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का जो एडमिशन प्रोसेस था वो बहुत डिले स्टार्ट हुआ था। CUET UG के रिजल्ट के आने के बाद कई दिन बाद Registration स्टार्ट हुआ था। इस बार Registration पहले हो रहा है। जब CUET UG का रिजल्ट आ जाएगा तब आपका जो है Registration और तेजी से होगा। डेट के बढ़ने की भी संभावना है क्योंकि जब तक CUET UG का रिजल्ट नहीं आएगा तब तक तो Registration कराएंगे, और रिजल्ट के आने के बाद भी कम से कम 10 दिन का मौका दिया जाएगा। ये मैं एक उम्मीद आपको बता रहा हूं। बाकी अभी जो ऑफिशियल नोटिस है ये 6 जुलाई से लेकर के ट्वेंटी जुलाई तक आपका Registration कहा जा रहा है करने के लिए। अभी पाँच दिन आपके पास बचे हुए हैं, ये वीडियो आज के दिन अपडेट होगा तो आप जल्दी से जल्दी Registration कर दीजिए। Registration आपका दो फ़ेज़ में होना है, पहले फ़ेज़ में आपका प्रोफ़ाइल अपडेट होगा और आपका Registration होगा। दूसरे फ़ेज़ में आपको जब CUET UG का रिज़ल्ट आ जाएगा तब आपका क्या अपडेट होगा, आपके कोर्स अपडेट होंगे और साथ ही साथ आपकी फ़ीस सबमिट होगी, जो Registration की फ़ीस रखी गई। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 300 और एससी और एसटी के बच्चों के लिए डेढ़ सौ। ये बात हो गई CUET UG के पूरे एडमिशन के प्रोसेस की। आप पहले Registration करेंगे, Registration का फ़ेज़ वन कंप्लीट करेंगे, CUET UG का जब रिज़ल्ट आ जाएगा तो आप Registration का फ़ेज़ टू कंप्लीट करेंगे। उसके बाद उसके लिए भी आपको समय दिया जाएगा। लगभग CUET UG का जो रिज़ल्ट है वो 22 से 23 के बीच में आने की संभावना है, क्योंकि री एग्जामिनेशन भी CUET UG कुछ बच्चों का ले रही है। तो 25 मान लीजिए, तो 25 को अगर रिज़ल्ट आएगा तो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी सेकेंड फ़ेज़ का मामला स्टार्ट भी करेगी। तो लगभग उम्मीद ये करते हैं कि जो आपकी जो आपकी कट ऑफ़ आने की बारी है, जो आपकी काउंसलिंग होगी, वो कम से कम 5 अगस्त या 10 अगस्त के बाद हो सकती है। यानी कि अगस्त के सेकेंड वीक में आपका काउंसलिंग स्टार्ट होगा CUET UG के बच्चों का। तो थोड़ा सा भी आपको वेट करना होगा, क्योंकि वेट ही करने पे ज़्यादा मामला आपका बनेगा। लेकिन आप लोग Registration करिए। इलाहाबाद विश्वविद्यालय बहुत शानदार विश्वविद्यालय है, आप लोग जल्दी से जल्दी इसमें एडमिशन लीजिए, Registration पहले कर दीजिए। अपने साथी संगति को भी बताइए कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का Registration का फॉर्म आ गया है। ये जानकारी थी कि अभी जो डाटा है वो 22,000 का डाटा है, इतने Registration अभी तक हो चुके हैं। Registration की रफ्तार धीमे पड़ी है क्योंकि बच्चों का उत्साह भी कम पड़ा है, CUET का रिजल्ट नहीं आ रहा है और जब ये रिजल्ट आ जाएगा तो उम्मीद ये करते हैं कि Registration बहुत तेज रफ्तार से होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आपके जो भी सवाल हैं आप अपने सवालों को कमेंट बॉक्स में मैसेज करके और हमारे पास अपने जो भी मैंने आपको बताया फॉलो कर लीजिए, सारी अपडेट आप अपडेट रहेंगे सारी अपडेट से। बहुत बहुत धन्यवाद।